हेलो साथियों, आपके अपने YouTube channel super techno में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज डीआरडीओ की सिक्स क्लास है और आज की class limit fit and tolerance की फर्स्ट क्लास है। इससे पिछली क्लास में हम लेथ मशीन चैप्टर को क्लियर कर चुके हैं और सभी क्लास की वीडियो का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से पिछली क्लास की वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। तो देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। गाइड, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है कि the difference between the maximum and minimum size allowed in manufactured components is called. उत्पादन किए कंपोनेंट में अधिकतम और न्यूनतम स्वीकृत साइजों के बीच के अंतर को कहते हैं। तो साथियों, मैन्युफैक्चर किए कंपोनेंट में अधिकतम और मिनिमम साइज में मिनिमम साइज का जो स्वीकृत साइज होता है उसके बीच में जो डिफरेंस होता है वह आपका टॉलरेंस कहलाता है। सिंपल शब्दों में इसका क्या डिफिनेशन हो जाएगा कि हाई लिमिट साइज और लो लिमिट साइज के बीच में जो डिफरेंस आता है वह आपका टॉलरेंस कहलाता है। The difference between high limit size and low limit size is called tolerance. इसको हम थोड़ा एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे कोई जॉब है, उसका आपका हाई लिमिट साइज दिया गया है, high limit size equal to दिया गया आपका 50.02 millimetre and low limit size आपका दिया गया है 49.97 मिलीमीटर। डेफिनेशन क्या कहती है कि हाई लिमिट साइज और लो लिमिट साइज के बीच में जो डिफरेंस होता है वह आपका टॉलरेंस कहलाता है। तो 50.02 माइनस 49.97, जब इसको लेस करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 0.05 मिलीमीटर। यही आपका टॉलरेंस है। और गाइस, जो आपका टॉलरेंस होता है यह दो टाइप्स का होता है, यानी कि टाइप्स ऑफ टॉलरेंस आपके कितने होते हैं, टू टाइप्स। पहला हो गया आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस एंड सेकंड हो गया आपका बाईलेटरल टॉलरेंस। यूनिलेटरल टॉलरेंस में क्या होता है कि यूनिलेटरल टॉलरेंस में जो आपका बेसिक साइज है, बेसिक साइज से एक ही डायरेक्शन में टॉलरेंस दी जाती है। ये क्लियर नहीं हुआ होगा आपको, चलिए मैं आपको क्लियर कर देता हूँ एग्जाम्पल से। जैसे आपका कोई एग्जाम्पल दिया गया है 25, ये आपका जॉब का साइज हो गया, जिसमें आपकी टॉलरेंस दी गई है प्लस में 0.10 मिलीमीटर और जो दूसरी टॉलरेंस दी गई वह 0.05 मिलीमीटर, लेकिन क्या ये दोनों प्लस में दी गई है, तो ये आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस है। दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे दूसरा एग्जाम्पल हो गया आपका किसी जॉब का बेसिक साइज 18 है और उसका जो टॉलरेंस दिया गया वह माइनस में 0.10 मिलीमीटर और दूसरा जो टॉलरेंस दिया गया वो भी माइनस में, तो आपका क्या हो जाएगा? Unilateral tolerance. एक एग्जांपल और समझ लेते हैं, इसमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है। जैसे कोई जॉब का बेसिक साइज दिया गया है 15, इसमें आपकी टॉलरेंस दी गई है प्लस में 0.0 मिलीमीटर और जो दूसरा टॉलरेंस दिया गया है वह 0.02 मिलीमीटर। तो क्या होता है इसमें कन्फ्यूजन हो जाता है कि इनको लगता है कि बाईलेटरल टॉलरेंस। नहीं, आपका कोई भी वैल्यू चाहे अगर वो प्लस में हो या फिर आपकी माइनस में हो, अगर वो जीरो में दी गई है तो उसकी वो टॉलरेंस में नहीं मेजर किया जाएगा, तो वह आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस में। अगर यही चीज़ आपका उल्टा हो जाता, ये आपका वैल्यू यहाँ पे प्लस रही थी, कोई वैल्यू हो गई और ये माइनस वाला आपका जीरो हो गया, तो भी आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये आपका यूनिलेटरल टॉलरेंस है। और इसका सेकंड टाइप होता है बाईलेटरल टॉलरेंस। बाईलेटरल टॉलरेंस में क्या होता है कि बाईलेटरल टॉलरेंस में जो आपका टॉलरेंस दिया जाता है वह बेसिक साइज के दोनों तरफ दिया जाता है, इसलिए हम इसको बाईलेटरल टॉलरेंस कहते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे आपका कोई जॉब का है, उसका बेसिक साइज दिया गया है 25, आपकी जो टॉलरेंस दी गई है वह 0.03 मिलीमीटर और माइनस में 0.04 मिलीमीटर, एक प्लस में है दूसरा माइनस में है, तो ये क्या हो जाएगा आपका बाईलेटरल टॉलरेंस। और इसमें क्या है, वैल्यू दोनों में अलग अलग दी गई, कोई भी वैल्यू जीरो नहीं है, तो ये आपका बाईलेटरल टॉलरेंस है। I hope ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the measured of size of the dimension of a component is called. किसी कंपोनेंट की मापी गई डायमेंशन के साइज को कहते हैं। सो गाइस, ऑपरेटर द्वारा कंप्लीट जॉब के मापने पर जो साइज प्राप्त होता है वही आपका एक्चुअल साइज होता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि a pin is fit in a hole, the tolerance zone of the pin is entirely have entirely above the above that of hole, the fit obtain will be. किसी होल में एक पिन फिट है, पिन की टॉलरेंस जोन होल से पूर्णतया ऊपर है, प्राप्त किया गया फिट होगा क्लियरेंस फिट, ट्रांजिशन फिट या इंटरफेरेंस या आपका none of these. So guys, इसमें आपका इंटरफियरेंस फिट होगा, सी ऑप्शन करेक्ट है। इंटरफियरेंस फिट क्या होता है गाइज कि इंटरफियरेंस फिटिंग में जो सॉफ्ट का साइज होता है, यानी कि सॉफ्ट का जो व्यास होता है, डाया, वह आपका बड़ा होता है और जो आपका होल होता है, होल का डाया छोटा होता है, इसलिए सॉफ्ट के फिट करते समय इसमें रुकावट पैदा होती है और उसे फिट करने के लिए हमको मोर प्रेशर या या आपका फोर्स की आवश्यकता पड़ती है, इसीलिए इसको हम इंटरफियरेंस फिट कहते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number fourth, In the drawing the dimension of a shaft is shown. 14, आपका 14 इस तरह से लिखा गया, वो टाइपिंग नहीं हो पाया। 0 एक टॉलरेंस दी गई आपकी प्लस में 0.068 और जो दूसरी टॉलरेंस दी गई है वो भी आपकी प्लस में 0.048 मिलीमीटर है। तो कह रहा है कि which size of shaft is not within the tolerance. एक ड्राइंग में शाफ्ट की दर्शाई गई डायमेंशन ये है, निम्नलिखित में से शाफ्ट का कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है? ऑप्शन ए 14.068 mm या ऑप्शन बी 14.096 mm या आपका 14 mm या आपका 39.998 मिलीमीटर। तो गाइस इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं जिससे आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। आपका जो 14.096 मिलीमीटर है ये आन, ये आपका टॉलरेंस में नहीं है। क्वेश्चन क्या है, शाफ्ट का कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है, तो ये आपका टॉलरेंस में नहीं है। बी ऑप्शन करेक्ट है। कैसे नहीं है? तो जैसे फॉर एग्जांपल आपका मैक्सिमम साइज क्या है जॉब का, क्या हो जाएगा 14 प्लस 0.068, तो ऐड करेंगे ये आपकी वैल्यू आ जाएगी 0.068। इसको आप साथ साथ ही साथ कॉपी में करते चलिए जिससे आपको ये क्लियर हो जाए। इस तरह के क्वेश्चन आपको डीआरडीओ एग्जाम में आने ही आने, इससे रिलेट करते, अगर ये क्वेश्चन नहीं आया तो इससे रिलेट कर इससे रिलेट करते हुए भी क्वेश्चन आ सकता है। सो आपको इस तरह के क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है। और फिर इसका मिनिमम साइज क्या हो जाएगा, मिनिमम साइज हम फोर्टी में से हम minus zero point zero four two घटा देंगे तो आपका आ जाएगा thirty nine point nine five eight. पहली वैल्यू आपकी क्या आई थी, मैक्सिमम forty point zero six eight, और जो मिनिमम साइज आया था वो उसकी वैल्यू क्या थी, thirty nine point nine five eight. तो ऑप्शन हम देखते हैं, पहला ऑप्शन है forty point zero six eight, ये ऑप्शन टॉलरेंस में मैच कर रहा, तो ये आपका ऑप्शन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैच नहीं है। सेकंड ऑप्शन है आपका forty point zero nine six eight, forty point zero nine six eight को हम देखेंगे इस वैल्यू और इस वैल्यू के बीच में है या नहीं, ना ये आपका forty point zero six eight के बीच में है और ना ये thirty nine point nine five eight के बीच में, ये आपका forty point zero nine six इससे बड़ा है, यानी कि ये टॉलरेंस में नहीं है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होता है। चालीस भी आपका टॉलरेंस जोन में है और ये आपका डी ऑप्शन है thirty nine point nine nine eight, ये भी वैल्यू इन दोनों के बीच में है, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा।
कहने का सेंस ये है कि आपका जो फोर्टी पॉइंट जीरो सिक्स एट है और thirty nine point nine nine five eight के बीच में आपका फोर्टी पॉइंट जीरो नाइन सिक्स ए, ये आपका दोनों साइजों के बाहर है, इसीलिए आपका यह टॉलरेंस में नहीं है। और आपका A option, B option, C option ये तीनों इस वैल्यू के बीच में है। और क्वेश्चन पूछा गया कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि in the drawing the dimension of a hole is shown forty, value आपकी कुछ इस तरह से लिखी गई है forty point zero two eight, zero point zero two eight और दूसरी वैल्यू दी गई है जीरो पॉइंट जीरो फोर जीरो। ठीक, कह रहा है कि which size of the following is within tolerance. एक ड्राइंग में होल की दर्शाई गई डायमेंशन ये है, निम्नलिखित में से कौन सा साइज टॉलरेंस में नहीं है, तो आपका ऊपर के अकॉर्डिंग हो जाएगा, जैसे मैंने अभी ऊपर एक्सप्लेन किया है सेम ये भी वैसे। बस इस क्वेश्चन में क्या गया कि पूछा गया कि कौन सा साइज टॉलरेंस में है। ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या था, टॉलरेंस में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि टॉलरेंस में है, तो गाइस आपका forty point zero three eight millimetre आपका टॉलरेंस जोन में है, सी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि interchangeability is normally applied for. Interchangeability का प्रयोग किया प्राय किया जाता है। इंटरचेंजेबिलिटी मतलब विनिमयशीलता के क्यों किया जाता है, पार्ट्स की मरम्मत के लिए या बहुउत्पादन के लिए, सिंगल पीस उत्पादन के लिए या ऑल ऑफ the above. तो इंटरचेंजेबिलिटी का प्रयोग मास प्रोडक्शन के लिए किया जाता है। इसमें क्या होता है कि इंटरचेंजेबिलिटी प्राप्त करने के लिए पार्टों को सही साइज और टॉलरेंस में तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप कारखाना चला रहे हैं, कारखाने में आपको आ, किसी मशीन या टूल्स का मोर क्वांटिटी में प्रोडक्शन किया जा रहा है, तो उसमें क्या होगा कि अलग-अलग ऑपरेटर अलग-अलग पार्ट बनाएंगे और फिर उन्हें असेंबल करके जो असेंबल करके या जोड़ करके उसे मशीन या औजार का रूप देंगे। तो अलग-अलग ऑपरेटर बना रहे तो उसके लिए एक एक्चुअल साइज होगा और एक टॉलरेंस होगा, मतलब कि जो आपका सही साइज होगा और टॉलरेंस जो, जो आपका ड्राइंग के अनुसार टॉलरेंस दिया गया है उसके अकॉर्डिंग जितने भी जॉब बनेंगे, जितने भी जॉब बनाए जाएंगे वो परफेक्ट और सही होंगे। जैसे क्या है कि अभी अभी उस मशीन को जब असेंबल किया जाएगा तो किसी भी ऑपरेटर द्वारा बनाए गए जॉब को उसमें हम आसानी से फिट कर देते। इसीलिए कहा गया कि इंटरचेंजेबिलिटी प्राप्त करने के लिए जो आपके टूल्स हैं, पार्ट हैं, उसको सही साइज और टॉलरेंस में तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है कि bilateral tolerance is fix. Bilateral tolerance fix की जाती है, अभी मैंने इसको आपको पीछे एक्सप्लेन किया अच्छे से। तो इसमें आपका आंसर बताइए, आपको खुद बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि बायलेटरल टॉलरेंस फिक्स की जाती है, इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए सही होगा, बी, सी या फिर आपका डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट कि as per B I S system system of limits and fits there are eighteen grade of tolerances represented by number symbols from. Limits और फिट्स के बी I S system के अनुसार, बी I S का फुल फॉर्म क्या होगा? Bureau, B U R E A U. ये भी आप नोट कर लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन कभी कभार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो ब्यूरो का, बी I S का फुल फॉर्म होगा bureau of Indian standard system. Question कह रहा है कि लिमिट्स और फिट्स के बी I S system के अनुसार 18 ग्रेडों की टॉलरेंसेस टॉलरेंस को निम्न को नंबर चिन्हों द्वारा संबोधित किया जाता है। सो गाइस, लिमिट्स और फिट्स के बी I S system के अनुसार 18 ग्रेडों की टॉलरेंस को हम I T zero one, I T zero, I T one, I T two से लेकर I T सोलह नंबर साइन द्वारा संबोधित करते हैं। इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह के क्वेश्चन को आप अच्छे से रीड करने के बाद भी रीड करने के बाद ही इसका सही आंसर देंगे, क्योंकि क्या है कि इस तरह के क्वेश्चन में जल्दबाजी करने के चक्कर में ये गलत हो जाता है। आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि पहली जो सीरीज होगी लिमिट्स और फिट्स के बी I system के अनुसार 18 ग्रेडों की टॉलरेंस की जो पहली सीरीज होगी वह आपकी I T zero one से स्टार्ट होगी और सेकेंड रहेगी आपकी I T zero, फिर उसके बाद I T one, I T two से लेकर I T सोलह तक। डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 19 है, tolerance is given to the part files to. Part parts पर टॉलरेंस दी जाती है किस लिए? इंक्रीज द प्रोडक्शन, उत्पादन बढ़ाने के लिए, डिक्रीज द प्रोडक्शन, उत्पादन घटा घटाने के लिए, finish the components approximately, component को लगभग साइज में फिनिश करने के लिए, option D produce the parts within the required permissible size error, parts को स्वीकृत साइज वाले त्रुटि वाले साइज के बीच बनाने के लिए। सो गाइस, जाहिर सी बात है क्वेश्चन इजी भी है और इम्पोर्टेंट भी है। पार्ट्स पर टॉलरेंस किस लिए दी जाती है कि produce the parts within the required permissible size error, parts को स्वीकृत त्रुटि वाले साइज के बीच बनाने के लिए ही टॉलरेंस दी जाती है। डी ऑप्शन करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर टेन है, the size of a component is given as twenty four, आपका ब्रैकेट में है minus zero point one, what does the minus zero point one indicate. एक कंपोनेंट का दिया गया साइज ये है जिसमें से माइनस जीरो पॉइंट वन क्या प्रकट करता है? Upper deviation, lower deviation, fundamental deviation या फिर आपका लोअर डेविएशन। सो गाइस आपका ये जो माइनस जीरो पॉइंट वन है ये आपका लोअर डेविएशन शो करता है। डी ऑप्शन करेक्ट है। लोअर आपका डेविएशन क्या होता है, what is deviation? So guys जो जॉब का बेसिक साइज होता है और वास्तविक साइज अथवा मैक्सिमम मैक्सिमम साइज और मिनिमम साइज के बीच में जो अल्जेब्रिक डिफरेंस होता है वही आपका डेविएशन होता है। ये भी आपका दो तरह का होता है, अपर डेविएशन और लोअर लोअर डेविएशन। जैसे आपका इसको एग्जांपल समझ लेते हैं, कोई होल है उसका साइज हमें दिया गया है टेन और फिर जो टॉलरेंस दी गई प्लस में वह जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर और दूसरी है आपकी प्लस में जीरो पॉइंट जीरो सेवन मिलीमीटर और फिर होल का बेसिक साइज क्या हो जाएगा, वह आपका हो जाएगा टेन। तो इसमें आपका जो आपका डेविएशन होता है वह दो टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट होता है आपका अपर डेविएशन और आपका सेकंड होता है लोअर डेविएशन। तो जिसमें आपका जो फर्स्ट जो अपर डेविएशन होगा वह आपका जीरो पॉइंट जीरो सेवन मिलीमीटर और जो आपका लोअर डेविएशन होगा वह आपका zero point zero five millimetre. So I hope deviation clear हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what sorry which one of the following is the clearance fit under the hole basis system. Hole basis system के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा क्लियरेंस फिट है? Twenty H seven oblique P six या twenty H seven Z eleven या आपका twenty E eight oblique G eleven या आपका twenty H seven G eleven. So guys hole basis system के अकॉर्डिंग आपका twenty H seven oblique G eleven आपका क्लियरेंस फिट के अंतर्गत आता है। डी ऑप्शन करेक्ट करेक्ट है। गाइज कुछ most important one liner point आपके डीआरडीओ एग्जाम के लिए, इसको आप नोट करके रखिए, आपके एग्जाम में ज़रूर साथ देंगे और नेक्स्ट एग्जाम में भी आपके साथ देंगे। जैसे आपका पहला हो गया बी आई एस, आगे आपका बी आई एस का फुल फॉर्म दे दिया जाएगा, बी आई एस का फुल फॉर्म होगा, ऑप्शन दे दिया जाएगा। तो इसका फुल फॉर्म होता है bureau of Indian standard.
और बी आई एस यानी कि बी आई एस में आपके जो कुल मौलिक विचलन होते हैं वह आपके 25 होते हैं। वहीं पर हम बात कर लेते हैं B S I. B S I system में जो टोटल होल्स होते हैं वह आपके 21 होते हैं। ये भी क्वेश्चन अगर पूछ लिया गया कि बी एस आई के अकॉर्डिंग आपके टोटल होल्स की संख्या होगी, ऑप्शन दे दिया जाएगा तो उसमें आपका 21 ऑप्शन करेक्ट है। B I S, sorry, B S I का फुल फॉर्म क्या होगा? British standard institute system. फिर हम बात करते हैं B S I. B S I system में टॉलरेंस के कुल ग्रेड 16 होते हैं। ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करते हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट इसी में कंफ्यूज होते हैं। इसको आप फिर से सुन लीजिए और कॉपी में लिख लीजिए, जिससे फ्यूचर में कभी इस तरह के क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन ना हो। क्वेश्चन आपका जो पॉइंट है वो ये इस तरह से है कि बी एस आई सिस्टम में टॉलरेंस के कुल ग्रेड 16 होते हैं, जबकि बी आई एस सिस्टम के अकॉर्डिंग आपकी 18 ग्रेड होती है। नेक्स्ट आपका है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर B S I, B I S और I S O international standard organisation system को लिमिट व फिट को लिमिट्स व फिट के लिए स्वीकृत किया गया है। और गाइस जो आपका आईएसओ सिस्टम होता है, आईएसओ सिस्टम के अकॉर्डिंग आपके जो होल्स की संख्या होती है वह 28 और सॉफ्ट की, सॉफ्ट में जो होल्स होते हैं उसमें भी 28 होते हैं आईएसओ सिस्टम के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं कि in hole basis system, hole basis system में आपका शाफ्ट का साइज स्थिर रखा जाता है, होल का साइज स्थिर रखा जाता है, या फिर आपका होल और सॉफ्ट पर स्वीकृत टॉलरेंस दी जाती है, आपका ऑप्शन डी होल पर केवल अलाउंस दिया जाता है। So guys hole basis system में जनरली होल का साइज स्थिर रखा जाता है, the size of the hole is made constant. Next question है question number 13, best example for driving fit is. Driving fit का उत्तम उदाहरण है। Option A ball bearing on the shaft, shaft पर बॉल बियरिंग, या option B tyre on the rail wheel, rail के पहिए पर टायर, या option C pulley with key on the shaft, shaft पर की के साथ पुली, या option D cart rim on the wooden wheel, बैलगाड़ी के लकड़ी के पहिए पर rim. So guys driving fit का जो उत्तम उदाहरण है वह आपका बॉल बियरिंग, सॉफ्ट पर बॉल बियरिंग, ये आपका ड्राइविंग फिट का बेस्ट एग्जाम्पल है। ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Best example for shrinkage fit, shrinkage fit का उत्तम उदाहरण, श्रिंकेज फिट का उत्तम उदाहरण आपका बैलगाड़ी के पहिए पर रिम, ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 15 है, in the assemblies obtained by using the system of limits and fits the damage parts. Limits और फिट्स के सिस्टम का प्रयोग करके प्राप्त की गई असेंबलियों में खराब हुए पार्ट्स को बदला नहीं जा सकता, या are required to be scrap, scrap में फेंकना पड़ता है, या option C may be easily replaced without rejecting the assembly, assembly को बिना रिजेक्ट किए आसानी से बदला जा सकता है, या option D have to made with new tolerance, नई टॉलरेंस के साथ बनाना पड़ता है। सो गाइस, लिमिट्स और फिट्स के सिस्टम का यूज करके प्राप्त की गई असेंबलियों में खराब हुए पार्ट्स को हम आसानी से विदाउट रिजेक्ट हुए बदल सकते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है, may be easily replaced without rejecting the assembly. Question number 16 है कि in the system of limits and fits standard range of size covered are. Limits और फिट्स के बी I S system में साइजों की कवर होने वाली स्टैंडर्ड रेंज है। Option A 0 to 500 millimetre, option B 25 to 400 millimetre, option C 0 to 100 millimetre या option D 0 to 10 millimetre. So limits और फिट्स के बी I S system में साइजों की कवर होने वाली जो स्टैंडर्ड रेंज होती है वह आपकी 0 टू 500 मिलीमीटर होती है। ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी I S पद्धति के अनुसार फिट्स के तीन वर्ग होते हैं। तो गाइस ये आपको पता होना चाहिए कि बी I S system के अनुसार जो फिट्स के तीन वर्ग होते हैं वह आपके clearance fit, transition, transition fit और इंटरफेरेंस फिट होते हैं। ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 18 है, in the B I S system of limits and fits 25 hole deviation are specified by using. Limits और फिट्स की बी I S system में 25 होल विचलने डैश का प्रयोग करके निर्दिष्ट की जाती हैं। Option A small letter, capital letter, small letter with tolerance या small letter with numbers. Limits और फिट्स की बी I S system में जो 25 होल डेविएशन का यूज किया जाता है वह आपका कैपिटल लेटर में यूज करते हैं। कैपिटल लेटर का यूज करके निर्दिष्ट यानी कि स्पेसिफाई किया जाता है। बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 19 है, the first step of quality control is the product specification on whose opinion is the product specification based. Quality control में चरण उत्पादन की स्पेसिफिकेशन है। कह रहा है कि बहु उत्पादन द्वारा, यहाँ पे गाइस थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक लग रहा है। क्वालिटी कंट्रोल में पहला चरण सही है। उत्पादन की स्पेसिफिकेशन किसके विचार पर उत्पादन की विशेष उल्लेख आधारित है? मार्केटिंग विभाग या कंज्यूमर या आपका सेल्स डिपार्टमेंट या आपका सर्विसिंग डिपार्टमेंट। तो जाहिर सी बात है जो आपका कंज्यूमर है यानी कि जो प्रयोग कर रहा है उस वही आपकी क्वालिटी कंट्रोल में पहला चरण है। जाहिर सी बात अगर उपभोक्ता को सही चीज़ नहीं मिलेगी तो क्वालिटी कैसे बताएगा। अगर प्रोडक्ट आपका सही है, क्वालिटी में अच्छा है तो वही आपका क्वालिटी कंट्रोल बताएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि mass produced components should be interchangeable. One of the following is the most important factor required to achieve the interchangeability in mass production. Hindi में देखते हैं क्या कह रहा है कि बहु उत्पादन द्वारा बनाए गए कंपोनेंट्स को इंटरचेंजेबल होना हो, होना चाहिए। मास प्रोडक्शन में विनिमयशीलता प्राप्त करने के लिए कौन सा एक महत्वपूर्ण साधन है? डायमेंशन एक्यूरेसी या स्टैंडर्डाइजेशन या आपका जियोमेट्रिकल एक्यूरेसी या आपका surface finish. So guys mass production में इंटरचेंजेबिलिटी प्राप्त करने के लिए आपका जो स्टैंडर्डाइजेशन मानकीकरण होता है यह एक महत्वपूर्ण साधन है। बी ऑप्शन करेक्ट है। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चन के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल super Techno में। और गाइस यदि आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट्स है या किसी तरह की क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। आपको उस क्वेरी को, उस डाउट्स को हम दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।